नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल aman prayas gk gs में। तो जैसा कि फ्रेंड्स आज है आपका 23 SEPTEMBER और 23 SEPTEMBER को आपका SSC CGL का एग्जाम था, जो कि आपका सेकंड शिफ्ट का भी एग्जाम समाप्त हो गया है। सेकंड शिफ्ट में आपके 25 जीके जीएस के प्रश्न पूछे गए थे। उन 25 में से अधिकतम रियल प्रश्न जो कि मिल गए हैं, जो कि आपका 100% रियल प्रश्न है। तो आज के इस वीडियो में हम उनसे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, साथ में उससे जुड़े इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखते चलेंगे। जिनका एमटीएस का एग्जाम है या सीजीएल का एग्जाम नेक्स्ट शिफ्ट में है, उनके लिए वीडियो आपका लाभदायक यानी कि इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसका जो PDF है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाके उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न। तो आज का जो हमारा पहला जो प्रश्न है वह है कि स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना किसने की थी, यानी कि who founded the independent labour party. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका बाबा साहेब अंबेडकर। ठीक है, स्वतंत्र लेबर पार्टी जिसे कि हम लोग शॉर्ट फॉर्म में आईएलपी के नाम से भी जानते हैं, एक भारतीय राजनीतिक संगठन था जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा स्थापित किया गया। स्थापना की बात करेंगे तो अगस्त 1936 को इसका स्थापना होता है। यह समाज में ब्राह्मणवादी पूंजीवादी संरचनाओं के खिलाफ एक राजनीतिक संगठन के रूप में स्थापित किया गया था। स्वतंत्र लेबर पार्टी के गठन को कम्युनिस्ट नेताओं का समर्थन नहीं मिला था। 1937 का जो प्रांतीय चुनाव आपका हुआ था उसमें स्वतंत्र लेबर पार्टी ने 17 में से 15 सीट है जो कि हासिल किया था। इसके अलावा स्वतंत्र लेबर पार्टी ने औद्योगिक विवाद विधेयक 1937 की शुरुआत का विरोध किया, क्योंकि इसने मजदूरों की हड़ताल को के अधिकार को हटा दिया। और उन्नीस सौ सत्तावन के लोकसभा चुनाव में पार्टी के 9 सदस्य लोकसभा के लिए चुने गए थे। इस बात को भी याद रखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं मॉक टेस्ट के बारे में। मॉक टेस्ट एक ऐसा चीज़ है जिसे अगर आप एग्जाम में लगा के जाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको इसका बेनिफिट देखने को मिलता है। मॉक टेस्ट लगाने का जो सबसे अच्छा जो प्लेटफॉर्म है अभी तक के मार्केट में वह है आपका टेस्ट बुक। टेस्ट बुक पर अभी आपका ऑफर भी चल रहा है UMMEED ki KIRAN sale के नाम से। अगर इस सेल के दौरान इनका आप ईयरली का टेस्ट बुक पास प्रो परचेस करते हैं तो आपको मात्र छः सौ आठ रुपये में ये पास मिलने वाला है। साथ में कूपन कोड अगर आप APG यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर 13% का एक्स्ट्रा ऑफ भी मिलेगा। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आप इनसे अपना पूरा रिफंड भी ले पाते हैं। टेस्ट बुक की बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको 800 प्लस एग्जामों का 80,000 प्लस मॉक टेस्ट के साथ साथ आपको 17,000 प्लस PYP मिलता है, जिसमें आपको S S C, S S C exam include होगा। एसएससी के अलावा बैंक का, रेलवे का, डिफेंस का या स्टेट लेवल का कोई एग्जाम होता है वो सारे सारे एग्जाम आपको यहाँ इंक्लूड देखने को मिलेंगे मात्र एक ही पास में। जैसा कि अभी आपका SSC CGL का एग्जाम चल रहा है तो उसका भी आपका टीयर वन का जो भी मॉक टेस्ट हो सकता है, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हो सकता है, या टीयर टू का अगर आपको एग्जाम देना है तो उसका भी मॉक टेस्ट आपको अपडेट किया जा चुका है। टोटल नाइन नौ सौ टेस्ट आपको मिलता है, जिसमें से नौ फ्री टेस्ट भी मिलता है, ठीक है। तो इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, साथ में कमेंट सेक्शन में भी पिन किया हुआ रहेगा, तो आप लोग जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स वह है कि यदि जिंक के दानों पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डाला जाता है तो निम्न में से कौन सी गैस बनेगी। इसका मतलब है कि if the dilute sulphuric acid is inserted on the zinc grains which of the following gas will be formed. तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वह आपका हाइड्रोजन होने वाला है। जब जिंक के दानों पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डाला जाता है तो जिंक हाइड्रोजन से अधिक अभिक्रियाशील होने के कारण इसे अम्ल से विस्थापित कर देता है और जिंक सल्फेट तथा हाइड्रोजन गैस बनाता है। इसका रिएक्शन भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा हाइड्रोजन की बात करते हैं तो ये एक आपका दहनशील गैस है और पंपिंग साउंड के साथ जलता है। ये तब देखा जा सकता है जब जले हुई माचिस की तिल्ली को परखनली के कान में लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव किस कांग्रेस अधिवेशन में पारित किया गया, यानी कि which Congress proposal was passed in the Congress convention. तो इसका जो राइट आंसर होगा आपका कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन 1929, ठीक है, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन 1929 जिसकी अध्यक्षता किया था आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। लाहौर शहर में ये आपका स्थापित हुआ था। इसके अलावा 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस को एक सार्वजनिक घोषणा की गई थी, एक दिन जिसे कांग्रेस पार्टी ने भारतीयों से स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाने का आग्रह किया था, ठीक है, तो ये थी। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन कुचिपुड़ी नृत्य शैली से संबंधित है। तो कुचिपुड़ी नृत्य शैली से संबंधित प्रतिपादक की बात करते हैं तो इंग्लिश में है कि which of the following is related to Kuchipudi dance style. तो इसका राइट आंसर होगा वेमपति चिन्ना सत्यम, ठीक है, वेमपति चिन्ना सत्यम इसका राइट आंसर है। इसके अलावा इस नृत्य शैली के कुछ और प्रतिपादक हैं जैसा मल्लिका साराभाई हो गए, इसके अलावा सत्यनारायण शर्मा हो गया, दीपा शशि चंद्रन हो गया, विजयंती काशी, वेमपति चिन्ना सत्यम, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी, ये सभी आपके कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। कुचिपुड़ी की बात करते हैं तो इसका उत्पत्ति भारत के आंध्र प्रदेश के कुचिपुड़ी गांव में हुआ था। यह भारत के आठ प्रमुख शास्त्रीय नृत्यों में से एक है और यह अपनी सुंदर चाल, जटिल फुटवर्क और अभिव्यंजक चेहरों के भाव के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, वो पूछा गया आपसे, लेकिन उससे पहले भारत के जो आठ महत्वपूर्ण शास्त्रीय नृत्य हैं उसके स, उसको देखें, उससे संबंधित राज्यों के देखें और कुछ प्रसिद्ध प्रतिपादक को देखें। तो पहला है भरतनाट्यम जो कि तमिलनाडु से संबंधित है। इससे संबंधित प्रतिपादक हैं रुक्मणी देवी, अरुणले, पद्मा सुब्रमण्यम, वैजयंती माला, सीमा करमानी और पदादिनी। इसके अलावा कथक से आपके उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश संबंधित है बिरजू महाराज, नाहिद सिद्दीकी, लच्छू महाराज, गोपी कृष्ण, सरस्वती सेन, मंजरी चतुर्वेदी। मोहिनीअट्टम केरल का है, कलामंडलम कल्याण कोट्टी अम्मा, शोभा नारायण, शोभना नारायण। इसके अलावा सुनंदा नायर, कलामंडलम राधिका थंका मणि एंड कलामंडलम हुमावती। कथक कली से आपका केरल का है, कलामंडलम कृष्ण नारायण से संबंधित है। कुचिपुड़ी से आपका आंध्र प्रदेश से है, मल्लिका साराभाई, वी सत्यनारायण सत्यनारायण हो गया, शर्मा हो गया। इसके अलावा उड़ीसा से आपका सुजाता महापात्रा, माधवी मोडल, केचरू केलुचरण महापात्रा, सुरेंद्र नाथ जेना, शोभना शोभना सहजानंद, इसके अलावा मीनाती मिश्रा। सतरिया से आपके हैं गुरु जतिन गोस्वामी, गुरु गणगात बोस, भावनंदा बड़बयान, स्वर्गीय मुनीराम दत्ता, स्वर्गीय महेश्वर निरोग, डॉक्टर भूपेन हजारिका हो गया, सरोदी सक्या हो गया, इंदिरा पोपी बोरा हो गया, अन्वेषा मेहता हो गया, मणिपुरी मणिपुरी नृत्य जिसे कि जागोई नाम से भी जाना जाता है, गुरु विपिन सिंह, दर्शना झावेरी, झावेरी सिस्टर्स, देवाजनी चालिया, अमला शंकर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि भारत ने अब तक कुल कितने बार विश्व कप जीता है। हालांकि आपके प्रश्न में ओडीआई का सिर्फ आया था, ठीक है, तो अगर ओडीआई आया होगा तो भारत ने ओडीआई अब तक तो दो बार ही जीता है, ठीक है, जैसा कि आप लोग को भी आइडिया होगा जो लोग मैच वगैरह देखते होंगे। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि भारत ने अब तक कुल कितने बार विश्व कप जीता है, चाहे वो ओडीआई हो और या टी ट्वेंटी हो, तो अब तक भारत ने चार बार ओडी चार बार विश्व कप है जो कि जीता है, ठीक है। वनडे वर्ल्ड कप की बात करते हैं तो दो बार उन्नीस सौ तिरासी में कपिल देव की कप्तानी में, 2011 में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में। टी ट्वेंटी विश्व कप की बात करते हैं तो दो सात में महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में और दो चौबीस में रोहित शर्मा की कप्तानी में, ठीक है। हालांकि आपसे ओडीआई का ही पूछा गया था, जिसका राइट आंसर आपका दो था। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि किसने निम्नलिखित में से किसे बीसवीं सदी के तानसेन के रूप में जाना जाता है, यानी कि which of the following was known as the twenty century Tansen, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर आपका होगा वो आपका हो जाएगा क्या, उस्ताद बड़े गुलाम अली खां, ठीक है। उस्ताद बड़े अली गुलाम खां की बात करते हैं तो यह बीसवीं सदी का तानसेन के रूप में इन्हें जाना जाता है। उन्हें अक्सर बड़े गुलाम अली खां के रूप में भी जाना जाता है ताकि उनके सम्मान नाम के अन्य उस्तादों से भिन्न किया जा जा सके, ठीक है। इसके अलावा वो प्रतिभाशाली संगीतकार अब तक के सबसे प्रसिद्ध ठुमरी गायकों में से एक है जिन्हें पटियाला घराने को अपनाया। तो घराना भी पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा बड़े गुलाम अली खान का संबंध पाटियाला घराने से है, पाटियाला। इसके अलावा उन्नीस सौ बासठ में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी दिया गया, साथ में पद्म भूषण पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया है। इसके अलावा इनका जो मृत्यु है ये आपका 25 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ को हैदराबाद के बशीरबाग पैलेस में हुआ था। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान का अनुच्छेद 214 के तहत आता है, यानी कि which of the following is under article two twenty two fourteen of the Indian constitution. का राइट आंसर होगा राज्यों के लिए उच्च न्यायालय। राज्यों के लिए उच्च न्यायालय भारतीय संविधान के अनुच्छेद 214 के तहत आता है और अनुच्छेद 214 से लेकर सैंतीस उच्च न्यायालय और इसकी जिम्मेदारियों से संबंधित है, इस बात को भी याद रखना है। नेक्स्ट आपका है कि भारत में गंगा की सहायक नदियां कौन सी, यानी कि the following are the help of Ganga in India. तो देखिए गंगा की सहायक नदी की बात करते हैं तो सोन नदी, यमुना, गोमती, गंगा, ये सभी आपकी गंगा की सहायक नदियां हैं। और गंगा की अन्य सहायक नदी में अलकनंदा, भागीरथी, रामगंगा, काली, घाघरा, गंडक और कोसी भी आती है, ठीक है। तो ये चीज़ है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया काटी बिहू असम में किस महीने में मनाया जाता है, यानी कि Kati Bihu which month is celebrated in Assam. तो इसका राइट आंसर होगा अक्टूबर।
बिहू की बात करते हैं तो असम में साल में तीन बार बिहू है जो कि मनाया जाता है। पहला है बोहाग या रोंगाली बिहू जिसे जो कि अप्रैल में, काटी बिहू या कंगाली बिहू अक्टूबर में, माघ बिहू जो कि जनवरी मनाया जाता है। अगला है सिस्टेमा नेचुरे किसकी द्वारा लिखा गया है, यानी कि सिस्टेमा नेचुरा वा ने सॉरी नेचुरे वाज रिटन बाय, तो इसका राइट आंसर होगा कार्ल लिनियस। कार्ल लिनियस के द्वारा ये पुस्तक लिखा गया है। उन्होंने स्पीसीज प्लांटरम एस्केंसका अस्केनस्का रेजा और जेनरा पोलेंट्रम भी लिखी है। और कार्ल लिनियस को आधुनिक वर्गीकरण के पिता के रूप में जाना जाता है। उन्होंने द्विपद नामक नामकरण को औपचारिक रूप दिया। अगला है एम एम कीरावानी को दो तेईस में कौन सा पुरस्कार दिया गया है, यानी कि which award was received in M M Keeravani 2023, तो इसका राइट आंसर आपका पद्मश्री होगा, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। अगला है कि अनुच्छेद इक्यावन ए का क किससे संबंधित है, तो यह आपका संबंधित है संविधान का पालन करना तथा उसके आदर्शों, राष्ट्र संस्थाओं, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना। अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत वर्तमान में आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। वो ग्यारह मौलिक कर्तव्य कौन कौन से हैं यहाँ पर दिया जा चुका है, तो आप लोग इसको पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा लंबा हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें हम लोग बहुत बार कर चुके हैं, तो अभी हमें करने का मन नहीं है। बाकी आप लोग को पीडीएफ दिया जाएगा, तो आप लोग इसके पीडीएफ से आराम से पढ़ लीजिएगा कि ये क्या क्या ग्यारह मौलिक कर्तव्य आपके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अटल पेंशन योजना यानी कि एपीवाई किस क्षेत्र से संबंधित है, यानी कि Atal pension scheme APY is related to which area, तो इसका राइट आंसर होगा असंगठित क्षेत्र। अटल पेंशन योजना अठारह से चालीस वर्ष की आयु के बचत खाताधारकों के लिए वृद्धावस्था आय सुरक्षा योजना है, जो आयकर दाता नहीं है। यह योजना असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के बीच दीर्घायु जोखिमों को दूर करने में मदद करता है और श्रमिकों को अपनी सेवानिवृत्ति के लिए स्वेच्छा से बचत करने को प्रोत्साहित करता है, ठीक है। तो ये चीज़ पूछा गया। बाकी इसके अलावा भी और सारी चीज़ें पूछी गई थी, जो कि है एक क्वेश्चन पूछा गया कि which Delhi Sultanate ruler believed in the consolidation rather than expansion, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था, जिसका राइट आंसर था आपका बलबन, ठीक है, बलबन इसका राइट आंसर था। तो ये ये भी पूछा गया था। बलबन की बात करते हैं तो Balban adopt a policy of consolidation rather than ex expansion. He introduced a new theory of uh, kingship and redefined the relation between the sultan and nobility, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी बलबन दिल्ली सल्तनत का था। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा गया विटामिन सी का अदर नेम क्या है, ठीक है। तो विटामिन सी का अदर नेम की बात करते हैं तो विटामिन सी का जो अदर नेम है वह है आपका एस्कॉर्बिक एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। तो एस्कॉर्बिक एसिड इसका आपका राइट आंसर होगा। विटामिन सी का आपका अदर नेम है एस्कॉर्बिक एसिड, तो ये पूछा गया। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा गया कि which of the following is not a kharif kharif crop, यानी कि इनमें से कौन खरीफ फसल नहीं है, ठीक है। तो खरीफ फसल की बात करते हैं तो जो व्हीट है, व्हीट वो आपके ऑप्शन में दिया गया था, जो कि आपका क्या है, तो आपका खरीफ फसल नहीं है।
बाकी कौन कौन से खरीफ फसल है नहीं है, इसके बारे में तुम लोग बहुत बार चर्चा कर चुके हैं। खरीफ फसल को हम लोग मानसून क्रॉप के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो इसको भी याद रखिएगा। खरीफ फसल में सोयाबीन आता है, ग्राउंड नट आता है, मेज़, राइस, बाजरा, रागी, पैडी, सोरगन, कॉटन, ये सब आपका खरीफ में आता है। व्हीट आपका रबी क्रॉप में आता है, ये पूछा गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पूछी गई। बाकी अभी तक इतना ही प्रश्न जो कि क्लियर हो पाया है। बाकी और भी प्रश्न जैसे क्लियर होंगे हम उसको आपको PDF में दे देंगे। PDF टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर वहां से ज्वाइन करना मत भूलिएगा। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब कर लिए हैं तो नोटिफिकेशन जो बेल है उसको ऑन पर क्लिक कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड्स, वंदे मातरम।